आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बॉलीवुड की फिल्म Singham से जुड़े कुछ अनसुनी और रोचक बातों के बारे में, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें। Singham hindi भाषा में बनी एक एक्शन फिल्म थी जो 22 जुलाई 2011 में रिलीज हुई। इस फिल्म में Ajay Devgan, Kajal Agarwal, प्रकाश राज और मुरली शर्मा जैसे कई बड़े एक्टर्स नजर आए थे। आपको बता दें कि Singham फिल्म का ट्रेलर 3 जून 2011 को रिलीज हुआ था। सलमान खान की फिल्म रेडी के साथ रिलीज किया गया था, जिसे क्रिटिक्स और ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था। इस फिल्म की स्टोरी और डायरेक्शन का काम बॉलीवुड के जाने माने डायरेक्टर रोहित शेट्टी ने किया था, जो अपने करियर में कई बड़ी फिल्मों का डायरेक्शन कर चुके हैं। आपको बता दें कि रोहित शेट्टी ने अपने डायरेक्शन करियर की शुरुआत साल 2003 में रिलीज हुई फिल्म जमीन से की थी। इसके बाद इन्होंने गोलमाल सीरीज, Singham सीरीज, बोल बच्चन, चेन्नई एक्सप्रेस, दिलवाले और सिम्बा जैसी कई बड़ी फिल्में बनाई हैं। Singham रोहित शेट्टी और Ajay Devgan की जोड़ी में बनी सातवीं फिल्म थी। इन सब के अलावा Singham के प्रोडक्शन की बात करें तो फिल्म को रिलायंस एंटरटेनमेंट ने प्रोड्यूस भी किया था। इस फिल्म का म्यूजिक अजय अतुल ने मिलकर कंपोज किया था। फिल्म के कुल 3 गाने ही रखे गए थे, लेकिन सभी गाने उस साल सुपरहिट हुए थे। खासकर फिल्म का टाइटल सॉन्ग Singham उस साल का सबसे ज्यादा पॉपुलर हुआ था। फिल्म की स्टोरी लाइन के बारे में बात करें तो फिल्म में बाजीराव Singham नाम के एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर की कहानी दिखाई गई है, जो अपने गांव शिवगढ़ के पुलिस स्टेशन में ड्यूटी करता है। इसी बीच बाजीराव गोवा में रहने वाले एक गैंगस्टर और पॉलिटिशियन जयकांत शिकरे को एक मर्डर की वजह से अपने पुलिस स्टेशन में आकर साइन करने पर मजबूर कर देता है। इसी वजह से जयकांत बाजीराव से बदला लेने के लिए उसका ट्रांसफर गोवा सिटी में करवा देता है। आपको बता दें कि जयकांत शिकरे की वजह से गोवा पुलिस स्टेशन में एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर राकेश कदम ने सुसाइड कर लिया था। गोवा में आने के साथ ही बाजीराव राकेश कदम के बारे में पता करता है तो उसे पता चलता है कि पॉलिटिशियन से लेकर बड़े पुलिस ऑफिसर तक जयकांत के साथ मिले हुए थे। इसी बीच जयकांत बाजीराव को कुछ समय के लिए परेशान जरूर करता है, लेकिन ज्यादा कामयाब नहीं हो पाता है। इसके बाद फिल्म में यही दिखाया गया है कि कैसे बाजीराव राकेश कदम को बेगुनाह साबित करता है और सभी क्रिमिनल्स को सजा दिलाता है। इस फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से काफी अच्छे रिव्यू मिले थे, साथ ही ऑडियंस ने भी फिल्म को काफी प्यार दिया था। इसके अलावा पॉपुलर वेबसाइट IMDb ने इस फिल्म को 10 में से कुल 6.8 की रेटिंग दी गई थी। बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म को सुपरहिट घोषित किया गया था। Singham movie के बजट के बारे में अगर बात की जाए तो इसका बजट 46 करोड़ रुपए का था, जबकि इसने इंडिया से बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 100 करोड़ रुपए का किया था। वहीं इसके world wide box office collection की बात की जाए तो इसने एक करोड़ रुपए की कमाई की थी। इस फ़िल्म के बॉक्स ऑफ़िस रिकॉर्ड्स की बात की जाए तो ये फ़िल्म साल 2011 की पांचवी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्म भी बनी थी। बॉक्स ऑफ़िस पर सुपरहिट होने के साथ साथ Singham कई अवार्ड जीतने में भी कामयाब रही थी। इस फ़िल्म को उस साल अलग अलग कैटेगरी में पंद्रह नॉमिनेशन मिले थे, जिनमें से इस फ़िल्म ने नौ अवार्ड अपने नाम किए थे। इनमें से दैनिक भास्कर बॉलीवुड अवार्ड की तरफ़ से Ajay Devgan को super star of the year का अवार्ड भी दिया गया था। इनके अलावा प्रकाश राज को जीशन अवार्ड की तरफ़ से बेस्ट विलन का अवार्ड भी दिया गया था। Singham साल 2010 में रिलीज़ हुई तमिल सुपरस्टार सूर्या की फ़िल्म Singham की रीमेक थी। ओरिजिनल फ़िल्म में भी प्रकाश राज ही विलन के रोल में नज़र आए थे और इनकी परफॉर्मेंस रोहित शेट्टी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी। इसीलिए अपनी फ़िल्म Singham में भी इन्होंने प्रकाश राज को ही लिया था। इसके अलावा तमिल फ़िल्म में लीड एक्ट्रेस के तौर पर नज़र आई अनुष्का शेट्टी को भी हिंदी रीमेक में काम करने का ऑफ़र दिया गया था, लेकिन उन्होंने साफ़ मना कर दिया था कि वो हिंदी फ़िल्मों में काम नहीं करेंगी। अनुष्का के साथ साथ साउथ एक्ट्रेस आशिन को भी काव्या का रोल ऑफ़र किया गया था, लेकिन उन्होंने भी इस रोल के लिए मना कर दिया। बाद में ये रोल Kajal Agarwal के पास चला गया था। अधिकांश लोग ये मानते हैं कि Singham Kajal Agarwal के करियर की पहली हिंदी फ़िल्म थी, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि ये उनकी दूसरी बॉलीवुड फ़िल्म थी, क्योंकि Kajal Agarwal ने अपनी एक्टिंग की शुरुआत ही बॉलीवुड फ़िल्म से की थी। वैसे तो Singham फ़िल्म के विलेन प्रकाश राज साउथ फ़िल्मों में से जाने माने एक्टर हैं, जिन्होंने अभी तक कई बड़ी फ़िल्मों में काम किया है, लेकिन इनके बॉलीवुड करियर की बात करें तो इन्होंने साल 2002 में रिलीज़ हुई शाहरुख खान और करिश्मा कपूर की फ़िल्म शक्ति से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। Singham फ़िल्म में रोहित शेट्टी ने अपनी कॉप यूनिवर्स की शुरुआत की थी। इसके बाद रोहित शेट्टी ने सिम्बा और सूर्यवंशी भी बनाई है। इन दोनों ही फ़िल्मों में बाजीराव Singham यानी Ajay Devgan कैमियो करते नज़र आए हैं। Singham फ़िल्म की ज़्यादातर शूटिंग गोवा में हुई थी। Singham में जयकांत सीकरे का राइट हैंड शिवा नायक जब बाजीराव Singham के पुलिस स्टेशन में अपने आदमियों को छुड़ाने जाता है तो वो बिना पूछे ही चेयर पर बैठ जाता है और तभी डायलॉग बोलता है, जब तक बैठने को कहा ना जाए, तब तक चुपचाप खड़े रहो, ये पुलिस स्टेशन है, तुम्हारे बाप का घर नहीं। ये डायलॉग साल उन्नीस सौ तिहत्तर में रिलीज़ हुई अमिताभ बच्चन की फ़िल्म जंजीर से लिया गया है, जिसमें अमिताभ बच्चन ने बिल्कुल ऐसा ही डायलॉग प्राण के सामने बोला था। इस फ़िल्म में Ajay Devgan का डायलॉग आता माजी शटकली काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। इसी वजह से फ़िल्म के डायरेक्टर रोहित शेट्टी ने अपनी अगली कॉमेडी फ़िल्म बोल बच्चन में भी Ajay Devgan से यही डायलॉग बुलवाया था। इस फ़िल्म में हिंदी भाषा के साथ साथ मराठी भाषा भी काफ़ी इस्तेमाल की गई थी, इसीलिए फ़िल्म में काम करने वाले कई सपोर्टिंग एक्टर्स ऐसे थे जो ज़्यादातर मराठी फ़िल्मों में काम करते आ रहे हैं। इनमें सोनाली कुलकर्णी, सचिन खेड़ेकर और अनंत जोग जैसे कई एक्टर्स शामिल हैं। Singham की रिलीज़ के बाद कर्नाटका में फ़िल्म के खिलाफ विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ था। दरअसल फ़िल्म में कन्नड़ लोगों के खिलाफ कुछ डायलॉग बोले गए थे, जिसके चलते कर्नाटका में सभी थिएटर ऑनर को ये फ़िल्म हटानी पड़ी थी। बाद में मेकर्स ने सभी प्रदर्शनकारियों से बात की और फ़िल्म में उन्हें जो भी डायलॉग गलत लगे थे, उन्हें हटाने के बाद दोबारा से फ़िल्म को रिलीज़ किया गया था। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? पसंद आए उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।